पती रनवीर सिंग से अलग होने की अफवाहों पर दीबिका ने तोड़ी चुपी, सभी के सामने कह दी बड़ी बात अलो फ्रेंड्स, वल्कम बैक टू बॉलिवुड नसर आपको बता दे कि बीते दिनों बी टाउन के सबसे होट कपल दीबिका पादुकोर्ण और रनवीर सिंग के डिवॉर्स की अफवाहें फैल रही थी और काफी समय तक चुप रहने के बाद दीबिका ने भी इन अफवाहों को लेकर बड़ा एलान कर दिया है दरसल हाली में दीबिका पादुकोर्ण मेगन मॉर्कल के पॉड़कास्ट में बातचीत करते हुए दिखाई दी और इस दोरान मेगन के साथ दीबिका ने अपनी परसनल और प्रोफेशनल लाइफ से कई बाते शेर की हैं और पॉड़कास्ट पूरा होने के बाद जादे जादे दीबिका ने कुछ ऐसा कह दिया जिससे दीबिका के डिवॉर्स की अफवाह फैलाने वालों को मूह तोड़ जवाब मिल गया दरसल दीबिका ने मेगन से कहा कि मेरे पती एक हफते से म्यूजिक फेस्टिवल के लिए गए हुए थे और वो अभी वापस आये हैं वो मेरा चहरा देखकर खोश होंगे ये सुनकर मेगन भी खोश हो गए और उन्होंने दीबिका को पती के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की सला देते हुए अलवेदा कहा दीबिका की इस बात से ये तो जाबित है कि उनके और रनवीर के बीच में कितना बढ़िया रोमाश चल रहा है और डिवार्स की अफमाए ये तो बलकुल कर लात है दोस्तों आपको बता दे कि इसके पहले भी रनवीर सिंग ने एक पबलिक इवेंट की फोटो देखकर सोशल मेडिया पर लिखा था कि मेरी रानी हम दोनों को प्राउड फील करवा रही है तो दोस्तों दीपी का और रनवीर के इन बयानों से ये बात तो साफ हो जाती है कि इस कपल के बीच में सब खुश मस्त चल रहा है और फैंस को फिर्क करने की जुरत नहीं है सब अपनी अपनी देखो इनका तो बढ़ी है तल रहा है वैल दोस्तो दीदी का और रनवीर की जोड़ी आपको कैसी लगती है कॉमेंट सिक्चन में कॉमेंट करके ज़रूर बदाई और ऐसी ही अफाहों से परदा उठाती हुई और रियल बॉलिवूड न्यूस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए बॉलिवूड नजर